Hello friends, you are most welcome on my YouTube channel super commerce. हम जब भी अपने लिए कोई करियर चुनते हैं तो सबसे पहली बात जो हम जानना चाहते हैं वो है कि उस करियर में इनकम कितनी होगी, जॉब लग जाने के बाद क्या सैलरी मिलेगी। CA course जो कि एक Chartered Accountant बनने के लिए किया जाता है, एक हाईली प्रेस्टिजियस कोर्स है। साथ ही इसको one of the toughest course of India भी माना जाता है। तो इसलिए स्टूडेंट्स को इस कोर्स को ज्वाइन करने से पहले ये पता होना चाहिए कि एक CA कितना कमाता है। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी कि एक CA की क्या सैलरी होती है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल super commerce को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के और वीडियोस को देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल super commerce को और साथ ही दबाएं बेल आइकन, जिससे कि आने वाले सभी न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, CA की जो सैलरी होती है वो कई सारी बातों पर डिपेंड करती है, जैसे कि स्किल क्या है, नॉलेज कितनी है, क्या कैपेबिलिटी है, एटसेट्रा। इसके अलावा आप एज अ फ्रेशर जॉब कर रहे हो या फिर आपको दो तीन सालों का एक्सपीरियंस है, क्योंकि फ्रेशर जब होते हो आप तो आपको कम सैलरी ऑफर की जाती है, लेकिन जहां आपको दो तीन सालों का एक्सपीरियंस हो जाता है उसके बाद फिर आपको एकदम अच्छी सैलरी ऑफर की जाती है। इसके अलावा जॉब आपने कैंपस प्लेसमेंट में ली है या फिर आपने खुद सर्च की है, क्योंकि कैंपस प्लेसमेंट में जो सैलरी ऑफर की जाती है वो बहुत ही अट्रैक्टिव होती है और अगर आप खुद जॉब सर्च करते हो तो जनरली जो सैलरी होती है वो थोड़ी सी कम होती है। इसके अलावा आप किस तरह की कंपनी में वर्क करते हो वो भी मैटर करता है, क्योंकि जो IT sector है, जो बिग फोर फर्म्स हैं, उसमें सैलरी अच्छी होती है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर में थोड़ी सी कम होती है। और किस शहर में रहकर आप जॉब कर रहे हो वो भी डिपेंड करता है, क्योंकि जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ होती हैं उसमें अच्छी सैलरी ऑफर की जाती है और जबकि जो छोटे शहर होते हैं वहाँ पर कम सैलरी ऑफर की जाती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि एक CA की सैलरी अच्छी तो होती है, लेकिन वो हर स्टूडेंट के लिए अलग-अलग होती है, जो कि डिफरेंट डिफरेंट बातों पर डिपेंड करती है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि अगर कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू आपको जॉब मिलती है तो क्या सैलरी ऑफर की जाती है। तो अगर हम डेटा की बात करें तो 2016 में जो हाईएस्ट पैकेज था वो था छिहत्तर लाख रुपए एनुअली, यानी साल में छिहत्तर लाख रुपए मिलेंगे, और ये एक इंटरनेशनल कंपनी ने ऑफर किए थे। वहीं एक डोमेस्टिक कंपनी ने जो हाईएस्ट ऑफर किए थे वो थे चौबीस लाख पर एनम, यानी लगभग दो लाख रुपए महीने। तो इस तरह से अगर हम देखें तो छिहत्तर लाख साल के या फिर चौबीस लाख साल के एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही अट्रैक्टिव अमाउंट है एज अ फ्रेशर। लेकिन सभी स्टूडेंट्स को तो हाईएस्ट सैलरी ऑफर नहीं की जाती, तो बाकी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको कितनी ऑफर की गई थी, तो उनका ऑन एन एवरेज जो निकला वो है 8.29 लैक्स। इसका मतलब है कि लगभग 6 से लेकर 10 लाख एनुअली तक सैलरी ऑफर की गई थी हर एक स्टूडेंट को।
2017 की अगर डेटा की बात करें तो 2017 का जो डेटा है वो ऑलमोस्ट 2016 के जैसा ही था, सिर्फ और सिर्फ हाईएस्ट सैलरी पैकेज को छोड़कर जो कि 43 लैक्स पर एनम था, यानी वो 2016 के मुकाबले थोड़ा सा कम था, लेकिन फिर भी 43 लाख रुपए साल के अपने आप में ही एक अच्छा अमाउंट है। और हाईएस्ट सैलरी जो डोमेस्टिक कंपनी ने ऑफर की थी वो थी 21 लाख रुपए, जो कि 2016 के ही बराबर है, जो कि 24 लाख थी। तो 24 लाख और 21 लाख में कुछ ज़्यादा फर्क नहीं होता। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हाईएस्ट पैकेज है डोमेस्टिक कंपनी का वो लगभग सेम ही रहता है कैंपस प्लेसमेंट में, और एवरेज सैलरी भी सेम ही थी। 2016 में 8.29 थी तो 2017 में 8.48 हो गई। इसका मतलब यही है कि 6 लाख से 10 लाख के बीच में ऑफर किए गए थे। अगर हम रिसेंटली 2018 की बात करें तो जो हाईएस्ट सैलरी ऑफर की गई थी वो 22 लाख पर एनम, और जो एवरेज सैलरी पैकेज था वो था 8.48 लाख पर एनम। और ये जो एवरेज पैकेज है वो 2016-2017 के बराबर ही है। तो कैंपस प्लेसमेंट में अगर हम देखें तो अगर हाईएस्ट पैकेज को छोड़ दिया जाए तो जो एवरेज पैकेज आपको मिलता है वो 6 से 10 लाख के बीच में मिलता है, जो कि एक अच्छा अमाउंट है, यानी पचास हज़ार से दो ढाई लाख रुपए महीने तक मिलते हैं आपको। तो कोशिश यही कीजिए कि एक अटेम्प्ट में अपना सीए क्लियर कीजिए और अच्छी रैंक लेके आइए, जिससे कि आपको कैंपस प्लेसमेंट में जॉब मिल जाए, आपको जॉब सर्च भी नहीं करनी पड़ेगी और स्टार्टिंग में ही आपको एक अच्छा सैलरी पैकेज मिल जाएगा। अब जिन स्टूडेंट्स की कैंपस प्लेसमेंट में जॉब नहीं लगती है वो जॉब सर्च करते हैं अपने आप ही, और जब वो जॉब सर्च करते हैं तो वो डिपेंड करते हैं कि किस कंपनी में वो वर्क कर रहे हैं। आप पब्लिक सेक्टर कंपनी में वर्क कर रहे हो, आप बैंकिंग सेक्टर में कर रहे हो या फिर आईटी सेक्टर में कर रहे हो एटसेट्रा। तो हर एक अकाउंटिंग जो स्टूडेंट है, हर एक चार्टर्ड स्टूडेंट का ड्रीम होता है कि वो बिग फोर कंपनी में वर्क करे। बिग फोर कंपनी में चार कंपनीज आती हैं, तो इन सब कंपनीज में अगर वो जॉब करते हैं तो जो सैलरी ऑफर की जाती है वो बहुत ही अट्रैक्टिव होती है। यानी स्टार्टिंग से ही आपको पचास हज़ार से सत्तर हज़ार रुपये मंथली ऑफर किए जाते हैं एज ए फ्रेशर, और जहां आपको दो तीन साल का एक्सपीरियंस हो जाता है वहां आपकी सैलरी दो लाख से ढाई लाख मंथली तक पहुंच जाती है। अगर आप जॉब करते हो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में यानी गवर्नमेंट ओन कंपनीज में, तो वो जो आपकी सैलरी होगी वहाँ इनिशियली होगी छः लाख से सात लाख पर एनम। और जो आईटी कंपनीज हैं यानी आईटी सेक्टर में अगर आप जॉब करते हो तो वहाँ जो आपकी सैलरी मिलेगी वो होगी सात लाख से दस लाख पर एनम। अब है salary in banking sector. Banking sector में अगर आप जॉब करते हो तो, तो जो आपको जो सैलरी मिलेगी वो थोड़ी सी कम होगी, यानी जो कि चालीस हज़ार से अस्सी हज़ार रुपये के बीच पर मंथली होगी। अगर मल्टीनेशनल कंपनीज हैं तो वहाँ पर सैलरी अट्रैक्टिव होती है, इनिशियली चार लाख से साढ़े छः लाख मंथली भी हो सकती है। यानी अभी हमने देखा था 2016 में छिहत्तर लाख पैकेज था, 2017 में 43 लाख का पैकेज था। तो एमएनसी जो सैलरी ऑफर करती है वो स्टार्टिंग में ही उसकी बहुत ज़्यादा होती है, यानी चार लाख से साढ़े छः लाख में मंथली, ऑब्वियसली कितना बिग अमाउंट है। तो कोशिश यही कीजिए कि आपकी जो जॉब है वो एमएनसी में लग जाए, ताकि जिससे कि आपको बहुत अच्छी सैलरी ऑफर की जा सके।
लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो जॉब नहीं करना चाहते हैं, वो दो तीन सालों का एक्सपीरियंस लेते हैं, फिर उसके बाद अपनी खुद की कंसल्टेंसी फर्म खोलते हैं। कंसल्टेंसी फर्म का मतलब है कि आप जॉब ना करके आपने खुद का अपना ऑफिस खोला हुआ है और फिर वहाँ से अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, रिटर्न से रिलेटेड, टैक्स से रिलेटेड और दूसरे अदर अकाउंटिंग फील्ड से रिलेटेड। तो जीएसटी आने के बाद तो कंसल्टेंसी फर्म का जो स्कोप है वो बहुत ही बढ़ गया है, क्योंकि अब लगभग हर किसी जो ट्रेडर है उसको जीएसटी फाइल रिटर्न करनी पड़ती है। तो यानी कि आपके कितने सारे क्लाइंट्स होंगे, कितने सारे आपके पास वर्कलोड है, उसके अकॉर्डिंग आपकी इसमें सैलरी मैटर करती है। और इसमें कोई फिक्स अमाउंट नहीं होता, यानी आपकी सैलरी बहुत अधिक भी जा सकती है। एक तरह से आप इसको अपना बिजनेस भी समझ लीजिए। एक एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ कि अगर आप किसी एक ट्रेडर की जीएसटी फाइल रिटर्न करते हो तो आप उसे चार्ज करते हो five hundred rupees to one thousand rupees, और जहाँ आपका नाम हो जाता है तो वहीं अमाउंट और भी ज़्यादा हो सकता है। तो अगर आपके पचास क्लाइंट भी हो गए तो पचास हज़ार रुपये महीने के तो यही हो गए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि अपनी फर्म खोलने पर एक सीए को कितना फ़ायदा होता है। एग्जाम्पल आप डॉक्टर का ही ले लीजिए ना, डॉक्टर का क्लिनिक पर जिसका बहुत चलता है उसकी इनकम तो यानी बहुत अधिक होती है, आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हो। सिमिलरली यहाँ पर होता है कि अगर आपकी फर्म अच्छी है, आपका नाम हो गया है, तो फिर आपके क्लाइंट्स भी बहुत ज़्यादा होंगे, उनसे जो फीस आप चार्ज करोगे वो भी बहुत ज़्यादा होगी। इसलिए यहाँ पर जो इनकम होती है वो यानी मैक्सिमम लिमिट कुछ भी नहीं होती, वो कितनी भी अधिक हो सकती है। तो ये यहाँ तक था एंड आई होप इससे पता चल गया होगा कि एक सीए की सैलरी क्या होती है, कहाँ पर रहकर कितनी salary earn करते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बत-, ज़रूर बताइएगा, और साथ ही साथ अगर आपको पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए।